दर्सी भगवान अप्रगट जया भगवान में मारवाणाट तयार देवा भगवान इना दको मारए तो अने इनी पुझा भगड़ी जे खेश्टा खेश्टा बार लीने आगे भयानक भगवान दू सरूप लाल लाल आखो पीडू सरूप शरिर्माती अगनी Whenever भगवान इतरईवहित ब्रगटी कापच ठरणाट धरती द्रूजद्र भगवान दर धरती द्रूजद्र लर तर असुर विधायो आतनिवायो शत्रत बैयो प्रभ अजसनाद हरी हरी नर हरी जय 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 नार तो दिये शिनती बगवान की जय बगवान नर्थिये ने लई दे बार आवे अत्वार नामति बागमा पुदा ना खुड़ा माईने खुड़ाबी पुदाना विशाल बूटा नगती एने आत्वड़ियों ने पेट ने फाड़ी जी जय ने फूटा में गलमा लगाडी रग्त लुपां मिकरवाल आगया तेयों पुष्पप्रुष्पी करी जै घोश्च कवाल आगयो नर्थि भगवान की जे भगवान भयंको एक्षोद मां बदा पास से आगया कि अवे नर्सी भगवान ने सांथ करूँ शांथ करूँ लक्ष्मी जी पास से आगया अने नर्सी जी ए भी दाहाड लगाड ये दूर भागी भर्म्मा जी कहें जे और जैना माठ छैन रूप धारण करो जे भकत द्वा जैए शांथ दसे प्रहलात जी सामया अवया आणे प्रहलात जी has a जोड़ीने भगवान ने संव cuatro बाचए प्रहलात जोई नर्सी भगवाने शांथ खुब सुन्दर सुद्धी प्रहलाची एकरी तत्ते हतं नमस्त दिकर्म पूजा कर्मस्त प्रतेश्चरणयो श्रवणं कथायां सभी सेवयात रईविनेच शडंगयां कि मत्तिन जनहां वर्महां सदतो लग्धेत धे प्रमकुजे आपनी सेवान अच्छ अंग छे नमस्कार स्तूती समस्त कर्मों का समर्पन सेवा आपके चरण कमलों का चिंतन और आपकी लीला कधा का श्रवण इन छे अंगों के सेवा के बिना आपके चरण कमलों में भक्ति नहीं हो सकती और भक्ति के बिना आपकी प्राप्ति कैसे होगी नर्सनी भगवान प्रसंद है इना मस्तक पर हाथ मुख्यो हमें तारा भाव थी प्रेम थी बहु प्रसंद छी मांग तने शुजो ये छी हमारे कहिंग आप पूछे प्रहलाज जी कहते हैं भगवन जो आप मुझे देना ही चाहते हैं यदे राशी शमेतामन कशस्वं भर्दर्शवं आमालं रद्यसरेंगान भवतस्तों प्रेवर्ण जो भगवान आपने आपने पूछे तो ये वो वर्दा नापो कि मारे अंदर क्यारे पन क्यारे मांगवान इच्छ अजनों था कारण के प्रभु जारे जेवना रद्यमा क्यारे कोई कामना नो जन्म थाई छे जब किसी जीव के रद्य में किसी कामना का उद्य होता है तो उसके इंद्रिये मन प्राण देह धर मधेरे बुद्धी लज्जा श्री तेज स्मृति सत्य आब बद्धू नश्ट थेई जाई छे प्रभु जो केकमने देवु जो है तो आप यह भी कृपा करो कि मारे अंदर क्यारे पड़ मांगवनी इच्छन होता है निश्काम धक्ति निश्काम प्रेव पुछी प्रम्मा जी ए प्रहलाज जिनो राज्या विशेक करेव नारज जी ए खुब प्रेम ती प्रहलाज चरित्र नी कथा धर्म राज्य दिश्टिट ने समड़ावी आनि फलश्रती बतावी कि जे प्रहलाज चरित्र नू सेवन करेचे श्रवन करेचे इस जीव निर्भिक न बनेचे जे भय थी मनुष्य त्रसित छे भय क्यारे आवे कि जारे विश्वास नी कमी हुए प्रहलाज जीना चरित्र थी जीवना अंदर विश्वास नी बृद्धी थाएचे रहू सर्व समर्तोरी ततो निश्चिंत दाम्रजेद भगवान सर्व समर्ते जब मेरे साथ हैं तो फिर मुझे भय चिंता किस बात की तो एक ए द्रडता आ प्रहलाज जीना चरित्र नू श्रवण करीने थाएचे जीवनिर्भीद न बनेचे आगार युदेश्टेर जीए नारज जीने मनुष्य ना धर्म शू छे इनी जिग्यासा वक्त करी अने पछे अग्यार थी पंदर अध्याय सुधी धर्मनी कथा जे माँ चार अध्याय माँ साधारन धर्म अने पात थी पंदर अध्याय माँ विशिष्ट धर्मनी चर्चा साधार अण धर्म एटले मनुष्य मात्र ना धर्म जेना 30 लक्षण बताव्या नारज जी गए जेग धर्म राज आ धर्मनी चर्चा बहु लांबी छे नी कथा बहु लांबी छे अने आ धर्मनी कथा में भगवान ना श्री मुक्ती में सामबडी छे धर्मना 30 लक्षण बताव्या जे मानों पहलो लक्षण चे सत्य अने अंतिम लक्षण चे आत्म समर्पन साधारण धर्म नी चर्चा करी एना पची विशिष्ट धर्म एटले ब्राम्माण क्षत्रिय वैश्य न शुद्र एना सु धर्म छे ए विशिष्ट धर्म बताव्या ब्रह्मचारिय आश्रम ब्रहस्त आश्रम वान प्रस्त एवं सन्यास आश्रम इना सुधर्मचे जीवना इनी चर्चा करी युदिष्टिर जीना समस्तो संशयोने नारज जीना सत्संग थी इस शंशय बदा दूर थेया आउ इनी साथे जहिया साथ मसकन ने विराम करी ने आठ मसकन मा आपने प्रविश करी भूलिये श्रिभाद आठ मसकन मन्वंतर लिला 24 अध्याए आ मन्वंतर लिला मा कालना प्रकार बताव्या शुक्देव जी कहे जे राजन प्रत्येक मन्वंतर मा प्रभूनो एक अवतार थाई छे छव वस्तुव मा छव वस्तुवों थी मन्वंतर बने जे भू ध्यान की समझवा जे वाद छे मन्वंतर मा छव वस्तुवों होए मन्व पुत्र देव इंद्र सप्तरेशी अने एक भगवद अवता शुक्देव जी कहते है राजन इस कल्प में छे मन्व हुए प्रथम स्वायंभु मनु जिसकी कथा मैंने आपको सुनाई स्वायंभु मनु के पुत्री आकृती देव उती प्रसुती के भी चरित्र मैंने आपको सुनाई और जब स्वायंभु मनु तपस्या करने वन्मे गए तो वहां श्री अग्यभगवान ने राक्षसों से उनकी रख्षा किया एक तल्प माँ चौद मन्वंतर हुए शुक्देव जी कहे जे के राजन इस्षो मन्वंतर शे मन्वंतर बीच चुके है यह सात्वाँ वैवस्वत मन्वंतर चल रहा है जिसमें हम सब लोग जी रहे आपने बदा जे समय महां जी रहा चिये यह सात्मों वैवस्वत मन्वंतर चल जुह सत्ययूग 3 द्वापर अनकल्यूग 4 यूग भेगा था है तो यह चत्यूग के गेवाए चार यूग नो समय जारे व्यतित थाए तो यह एक मनवंतर थाए जारे आवा चवद मनवंतर थाए चवद मनवंतर नो समय निकड़े तो यह कल्प बने खलाए वो सत्य त्रेता द्वापर ने कली चार योग एले चतर योग ये चतुर योगनों समय निक्रों एटलेक मनवंतर नेवा जारे चवुद मनवंतर जाए तो येने कल्प कहवाए येले आज ये कल्प चाली रहोचे जिमां आपने बदा जीवी रहाचे ये श्वेत वराहता हाथ श्वेत वराह कल्पनों सात्मों वैवस्वत मनवंतर आचाली रहोचे अने वैवस्वत मनवंतर नों 28 मों चतुर योगी नों कल्यूग अने कल्यूग नों पन प्रथम चरण आपने जारे कोई पण अनुष्वान ना पूर्व आपने संकल्प करिया ना इस संकल्प मां आपने भुदे ये मंत्र बोला आगए अवे तमे जारे करों जारे ध्यान थी सामबढ़ जो श्रे श्रे तवारा हकल्पे सत्तमे वेवस्वत मन्वन करे अश्टा विन्षित्तमे कल्यूग अने कल्यूग नों पन प्रथम चरण शुकदेव जी कहते हैं राजन दूसरे मनुवे स्वारुचुष और तीसरे हुए प्रियवरत के पुत्र उत्तम चोथे मनुवे तामस मनु जिसमें भगवान का श्री हरिय उतार हुआ वर जिनोंने कजिंदर का उत्थार किया बीजा अध्यायती लईने चोथा अध्याय सुधी कजिंदर मोक्षिनी कथार प्रिक्षित राजा केचे महाराज मने कजिंदर मोक्षिनी कथा विस्तार की श्रवन कराओगा शुकदेवजी कहेचे राजन त्रिकुटाचल परवत पर एक मधमस्त हाथी एक गजराज रहतो बहु सरस्व कथा ज्याँ त्रिकुटा चल परवत इमा एक सोना नो बीजा रूपा नो ने त्री जो लोड़ा नो परवत त्रिकुटा चल परवत पर हाथी ना परिवार साथ है रहे एक दिवस निवात आ गजराज परिवार साथ है सरोवर मा सनान करवा आवे हो त्याज एक गराह एक मगर एक गजराज ना पाउने पकड़ी ने पकड़ी ने अंदर खेच्वा लागे हो पहला हाती विचारी हो क्यामना निकड़ी जेस्ट छोड़ा विले इस पोताने लेकिन ग्रहा ने इतना जोर लगाया गजराज मुत नो थोई शक्यों पुदाना परिवार ने बोला वाला गया पेला इना परिवार वाड़ा इनी मदद करऊ माटे आगड आवया पर विचार्यों के जो हवे आनी बचावा माटे हमें अंदर आगड जैशू तो हमें डूबी जैश बदा दूर खटी पाच़डा लेगा हवे उला गजराजे विचार्यों के हवे मने आग रहाना पग्मा थी तो बस मारा भगवान प्रभुज मने छुडावी शक्से एज मारी रक्षा कर से अने एने शूकरियों वे गजराजे प्रभुने बुकार दरा जो आ गजराज ये तरिकुटाचल परवत पर रहे छेळले काम क्रोध और लोब इम आ गजंद्र ॐपी जीव रहे छे, सरोवर मा स्नान करवे इडले संसार रुपी सरोवर ना सुक भोगवा माठी गजंद्र ॐपी जीव सरोवर मा जाए छे, काल रूपी ग्राह ए घाथी ना पगने पक्ड आप पॉक जाए ना समझो एक राय पकड़े ली तो काल एक वार बेसी गया तो उपा नो धोगाए नूपा देए गया तो बेसाए नहीं काल ने पकड़ लिया है साउधान हो जाना आपने संकेत तो मड़े जिसे आपने संकेत उने जोता नथी यह सब संकेत हैं कि समय धीरे धीरे अपने गजिंदरुपी जी विचारे छे कि आसागा संबन्दी मारो मित्र परिवार बदो मने साथ आपसे पर जारे विपत्ती नों समय आवे छे तरे बद्धा किनारा करी ले छे बदा दूर भागी यह अंति में समय आवे ओं रभू ने पुकार लगाड़ी है व्रभू हूं आपनी श्रण माचू आप ही मेरी रक्षा पर रभू ने पुकार लगाड़ी हूं रभू ने पुकार लगाड़ी हूं हे गुमीन हे गुपाल अब तो जीवन आरे हे गुमीन देगुपाल अब तो जीवन आरे है गुमीन देगुपाल ने गुमीन देगुपाल हे गो बीन्द राखो सरन अगरो जीवन आरे हे गो बीन्द हे गो पाने अपने बदाए हाथ जोड़ी ने प्रभु ने विंत्री करिये प्रभु आस अंसार रुपी ग्राये अमने पड़ अमारा पग ने अमारा जीवन ने पड़ पकड़ी लिदो छे आप संसार रुपी ग्राती अमने आपज मुद्द कराओ अमें आपनी शरण माझी नीर पीवन हे तुगयो सिंधु के बिनारे सिंधु बीच बसत ग्राह सिंधु बीच बसत ग्राह चरण ग्रही पचारे सिंधु बीच बसत ग्राह तुगयो सिंधु के खिनारे यहां जिवात्मा रुपी के जिंद्र संसार के विशय वास्ता भूत्मे के लिए स्तरुपर में जाता है सिंधु बीच मसत ग्राह अने संसार रुपीक ग्राह औम संसार अने संसार भू अए वो खेश तो झाए वो खेश तो जाए तुर टाइम मंत नथी मत नथी मत नहीं हम जी घंडा के शेख मिनारे चार पहतियो घखत्षियो तशब्वण होग्य हो 不 Eurosुआ गृँ 3000 जेखत्यो नदुआ है पत्यों पत्यों प्यौ Hmm चार प्रहियो दभयो लई गयो मजदारे नाक कान डूबन लागे कर्ष्ण को कारे हेगो बीन्द हेगो पारे हेगो बिन्द राखो शरण हेगो बीन्द राखो शरण अवतो जीवन आरे हेगो बीन्द हेगो पारे हेगो बीन्द राखो बीन्द राखो शरण हेगो बीन्द राखो शरण हेगो बारे द्वारिकान सब्द गया सोर्भयो पारे हेगो बीन्द राखो शरण हेगो बीन्द राखो शरण हेगो बीन्द राखो शरण अवतो जीवन आरे हेहे वीन्द राखो शरण सुन कर शरण स्याम सुनों चरण है तिहारे सूर कहे स्याम सुनों सरण है तिहारे अबती बार पार करो नंद के दूलारे एको बिन्द एको पार एको बिन्द का उक्षण एको बिन्द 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 एक हे गुबीन हे गुपाल नार हे गुबीन हे गुबीन हे गुपाल नार गरूर पर सवार होके भगवान गुपाल गजेंद्र नो धार करण आमनी पूरुव जन्वनी कथा आवे छे कि आज ग्राव हे तो ए भूहु नामनो गंदर वह तो देवल रुशी नो श्राप लागयो रुशी एक वार स्नान करवा माते नदी में आवे आने त्या आज गंदर व स्त्रियों साथे त्या विहार करी रहे तो जलक्रिडा करी रहे तो रुशी स्नान माते आवे न आ गंदर विशू कर्यों चुपाई ने पाणी मादे चुपाई ने रुशी ना पक खेच्या मस्करी करी श्राप आपयो जेना चल दे आ ग्राथे तो आज आजे हाथी जे गजराज तो ए हिंद्र दुन नामनो राजा आतो मोन ब्रतने कारणे अगत्स रुशी नो सतकार न करी शक्यों जेना लिदे आने श्राप मड़े का स्थुल बुद्धी वाला हाथी हो ने भगवद इच्छा थी आप बनने नो यां सयोग थो गजराज ने मोक्ष मड़े हो जरे भगवद धाम मा गयो तो जुयू तो महां पहले से आपके पहले भगवान ने मेरे पे कृपा की क्योंकि आप तो भगवान के नन्य भक्त हो और मैंने आपके चरणों का आश्रे लिया इसलिए भगवान ने कृपा पहले मेरे पे की लिए भग्तों नो चरण नो आश्रे राखे भग्तों नी सेवा करे भगवान नेनी उपक्रपा विशेश पहला करा चाँ आगे पाँच में रेवत मनवंतर हुए छठे चाकुष मनवंतर हुए जिसमें भगवान का अजित उतार हुआ और ये अजित भगवान ने देव दानों में समुद्र मन्थन करवाया आगर समुद्र मन्थन नहीं कथा आगर जारे इंद्र राजा ने दुर्वासा रुशी नो श्राप लागयो जारे देव दानों मा युद्ध तयो श्राप ना लिदे देवो हारी गया हुआ लाधा देवों ब्रह्माजी पासे गया करी प्रभु ने प cyclल ने ब्रत चक्राद वाखमाने आजिए आग्या करी केम करो वसे प्रसंदी यह देख जय हैु ठेव साथ संदी कर थ्याय ये अम्रुत में लई लेशो तो तुम्हें अमर बनी जो शो तुम्हारों पराजाई नहीं था पछिया एंद्रादी बली राजा पास से आवया असुरों ने आवी ने वाद करी समुद्र मंथन नी कईव के पई जेपन छेपन आपने चीए तो भाई भाई ने बदा एम करीए समुद्र मंथन करीए जेपन मर से बदो आपस्वावाटी लेशो समुद्र मंथन नी तयारी प्रारम बठेई मंद्राचल परवतने समुद्र मस्थित करेऊ वासो की नागन रस्षी बनावी और देव दानव बनने खेचवा लागए देखिए ये संसार ही समुद्र है अपने जिवन का मंथन करो और मंथन करके ज्यान और भक्ति रुख अम मन को मंद्राचल परवत की तरह स्थित करो मन ही मंद्राचल परवत है और प्रेम की डोर वह वासो की नाग है और यह मंथन कब से स्टार्ट होता है कब से प्रारम होता है सोलहा वर्ष से सोलहा वर्ष की आयू से यह मंथन प्रारम करो आपड़े जानिये चिए कि जारे समुध्र मन्थन थयू जए मन्थन ना समय वन्हेंगे दानों बन्ने बृत्तियों एक बीजातरव खी活 चे जारे मननु मंतन प्रार्म थाय तो देव बृत्तियय और आसुरि बृत्ति बन्ने आपड़ा मन्हें ही छे पर जो मन्दमा संयम होए तो एमाती अम्रत्वनी प्राप्ति धाई चाई मन्थन करी रहाता त्याज ए मंद्रा चले पाणी मा ढूबबा लागयो ने भगवान कश्यप रूप धारण करी ने उतानी पीडू पर ए मंद्रा चलने स्थित करयो बोलिये श्रिकश्यप भगवान कीजे समुद्र मन्थन करता करता है काल गोट विश निकड़ो शिवजी ए ग्रहन करेऊ वारुन एवी प्रकट दई असुरे ने लई गया काम देनू गाय ब्रामण ने आपा मावी उच्च श्रवा नामनो गोड़ो बली राजा ए राथे एरावध हाती इंद्र ए राथे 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 कि बोल ये श्री धन्वंतरी भगवान की जये अन्य धन्वंतरी भगवान हादमा अमर्त कुंभ लई ने प्रगट थ यान जेव अम्रुद आविो देव दानु ओनो धिरती छोटे आ अमुर्थनун लेवा मॉटे दहिस बाने दन्वंतरी भगवान मी 5 पाचर भागया त्याँज भगवाने मोहिनी रुप धारण करें ए अम्रुत्व देवों ने पाए बोल ये श्री मोहिनी भगवान की जय जय रे मोहीनी भगवान देवताऊने अम्रुत्व पान रह था त्यारे असुर महानो ए store अवी ने पेसे गये रूप बदलीने अम्रुत नो बान पर यू त्यांते सूर्य जोयों कईयों के मोहीनी विक्रभू आ आ असूर छे छे ने भगवान को तना मूल सुरुक मावयाने राहू ने मारे हो पर अम्रुत नो सपर्श थयो तो इटले राहू अने के तु बेध है देवतावे जो यू यू अमारी साथ छल थयो ने होए बंदे मायूद थयो देवासूर नाम नो महा संग्राम था अवे आद देवतावे तो असूर पीदो तो इटले शक्ति शाड़ी अमरत्व थाई गया अमरत्व थाई गया असूरो नो पराजय थयो ना बदा असूरो इमना गुरु शुक्राचारजी नी श्यरण मावया शुक्राचारजी संजीव नी वित्या द्वारा बली राजा ने स्वर्ग नो राजय अस्तगत करावे ने स्वर्ग नो राजय अस्तगत करावे ने शुक्राचारजी विचा और गपराया न 5 प्रेशानी जोईने इमनी माता अदीथी खुब दुखी थे मनमा गْलानी थे करन पत्नी कशिव पत्नी अधिती ने दुफी जोई ने इमनी पत्नी ने पयो बृत नो उपदेश आपके आप बृत बार दिवस्तों ने फागुन के महीने में ये बृत होता है बड़ा कठीन है ये अधिती ने ये पयो बृत का निमनुसार पालन किया भगवान प्रसंद हुए और कहा कि अब तुमारे फुत्रों की रक्षा करने के लिए हम तुमारे घर्गों से चन्द लेगे प्रभुना वचन सामबडीने अधिती ने कश्यप प्रभुना सुरूप मा धिहानन करवा लाग्या ने चित बृत्ती पमित्र थाई धीरे तीरे समय निकड़ो अधिती प्रभाध है नौ मास पूर्ण धया और अवे भगवानना प्रगड़ थवान परम पवित्र मास आवे भाद्रपद अने भाद्रपद ने शुक्ल पक्ष्णी द्वादश दिथे मध्यानना समय माधा अधितीना स्तनमोख वामन भगवान प्रगड़ थे बोलिये श्री वा प्रगवान प्रगड़ द्यद्वा कि यारे वामन भगवान प्रकड़ थया तो इसात वरष्ण आठा तो अधिता इसो चूकर आं पुद्य युद्य पवीत्य संसकार करें यग्यों पवित्य संस्कार करया भिक्षा मांगवानों समय आवे हो तो अधीति ये भिक्षा पूदाना पुत्र ने लंगोटी आपी धर्ती आशन आपी ब्रह्माजी ये कमंडल आपी उ सरस्वती जप माला आपी चंद्र इदंड आपी उने कुवेरे भिक्षा पात्र आप क्या किया है कि सुन्दर सुरू कि प्रग कच्छमा जहां बली राजा अश्वमेग यगे करी रहा था एने कंगाल करवा माठे एनी पासे दी भिक्षा लेवा माठे विष्णू वामन थै चालियारे विष्णू वामन थै चालियारे विष्णू वामन थै चालियारे मताडवा विजो इंद्र मारावाला मताडवा विजो इंद्र मारावाला विष्णू वामन थै चालियारे विष्णू वामन थै चालियारे विष्णू वामन थै चालियारे श्वेत छत्र सिर परधरूरे कर्मा कमंडल सार मारावाला विष्णू वामन थै चालियारे विष्णु वामन थैचालियारे गुरुग चर्म काखमा सोब तूरे त्रेपुंद भाल विशाल मारा वाला त्रेपुंद भाल विशाल मारा वाला आज विष्णु वामन थैचालियारे जगावतारे वेद दर्भवाल जगावतारे ने यग्योप वितना दान मारा वाला आज विष्णु वामन थैचालियारे सरस्वति हार आरोप तारे आज विष्णु वामन थैचालियारे आज विष्णु वामन थैचालियारे करुणा सिंधु क्या चालियारे करुणा सिंधु क्या चालियारे विष्णु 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 पाकी चे अधी गणा मनो रखे कई बाजु है फे अधूरी छे अम आसमारा बाल विष्णु वामन थाई चाल यारे फ्रग कच्छ मा मों जाओं है फ्रग कच्मा आज का धरूँ वाह जारों केम हणवाबलीन अभीमान बाराई है फ्रग कच्छ मा आज यारों अभी माने मारा वाला विष्णु वामन थाई चाली आरे आज विष्णु वामन थाई चाली आरे मताडवा विजो इंद्र मारा वाला मताडवा विजो इंद्र मारा वाला विष्णु वामन थाई चाली आरे वो आज विष्णु वामन थाई चाली आरे वो आज विष्णु वामन थाई चाली आरे वो आज विष्णु वामन थाई चाली आरे हनवा बली नो अभी मान मारा वाला वार वाला हे हनवा बली मान मारा वाला हे हनवा बली नो अविष्णु वामन थाई चाली विष्णु आमर्में चाधियारे वाउसरस सुन्दरललाट त्रिकुंड धारण करेलू मुझी मेखला कोपिन धारण करीन आधमा दंड कमंडल लेन नर्मनाजी नाकिना रहू पर जयाँ अलो बली राजा अश्मेग एक ये करी राजी त्याँ आवया और ये द्वारपाल सेनी कोई जोई हूँ अधबुत बालक अधबुत तेज जही ने महाराथ ने समाचा राप्या एक बटुक महाराजी पढ़ा रहा छे अधबुत तेज इमना मुखारविन की चलकी रहूँ जही बली राजा पधार्या स्वागत पर रहूँ स्वागतम दे नमस्तुभ्यम ब्रम्मन किंतरवागते ब्रमशेना अधपह साक्षार्या मन्येत्वायं वपुत है भुदेव भुदुक महाराज आपनों खोब-खोब स्वागत छे कहों आपने सुसेवा करिश्राई कहां जो हुआ कर दो करें दो को आपने हैं आपके तो आपना माटे सरस्मजानी सुंदर कन्या लईने आपनी साथ आपनों विभाग गर आगी तो आप आदेश करो आप आग्या करो आप बदु तो ठीक चे पड़ मने तो हुँचे माटे आईवो चुँ मने तो मारा पग थी त्रण पग हुँँ मापे शकू एटली मने भूमी जोई है अरे महाराज आशु वाद करो चो आप देखाव मा तो नाना चो मने तो लागिए बहुँ विद्वान जानकार हो सो पड़ जो आमा ञेहा नाना चो वातोमा वातो भना आप आवीं जे चे आच्छे आची है मने त illustrang पग भूमी जोई है